पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि Chan-sung और Man-wol एक बोट देखने के लिए जा रहे थे, तभी वहाँ उन्हें मीरा दिखाई देती है। अब देखेंगे उससे आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि दो हंग और राजकुमारी की शादी हो रही होती है, लेकिन देखने से लग रहा था कि दो हंग शादी से खुश नहीं है। और तभी वहाँ पे Man-wol आती है और एक एक करके सारे सिपाहियों को मारने लग जाती है। और उसके बाद Man-wol राजकुमारी के कमरे में जाती है और उसके गर्दन पर तलवार टांग देती है। राजकुमारी से बोलती है, मुझे तुम्हें पहले ही मार देना चाहिए था। और इससे पहले कि राजकुमारी कुछ कर पाती, Man-wol उसका गला काट देती है। और उसके बाद तुरंत हम बाजार में पहुंच जाते हैं जहाँ पर Man-wol पहली बार मीरा को देखती है। और यहाँ पर Man-wol को पता चलता है कि मीरा Chan-sung को जानती है और Chan-sung से ये भी पूछती है, क्या तुमने इसे बुलाया है? और उसके बाद वहाँ पर एक तूफान आने लग जाता है और मीरा उसमें गिर जाती है। और उसके बाद Chan-sung उसे बाहर निकालता है, लेकिन देखता है कि Man-wol वहाँ से जा चुकी होती है। उसके बाद Chan-sung उसे अपनी कार में बिठाता है और वहाँ से ले जाता है। यहाँ पर मीरा और Chan-sung कैफे में बैठे होते हैं तो मीरा उससे पूछती है, जो तुम्हारे साथ लड़की थी क्या वो Man-wol ही थी? क्या वो मेरी वजह से वहाँ से गई? तो Chan-sung उससे बोलता है, क्या तुम उसे जानती हो? तो मीरा बोलती है, मैंने तो उसे आज से पहले कभी देखा नहीं। तो Chan-sung उससे गिरने के बारे में पूछता है तो वो बताते हैं कि ऐसा लगा कि किसी ने मुझे धक्का दिया हो। तो यहाँ पे Chan-sung समझ जाता है कि किसका काम हो सकता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि Man-wol एक गाड़ी में बैठी होती है जहाँ पर उसके हाथ में मीरा का पर्स और फोन होता है और उसमें वो Chan-sung के साथ सारी फोटोज देखती है उसकी, और जो फोटोज उसे पसंद नहीं आती वो उसे डिलीट भी कर देती है। यहाँ पर यमदूत एक बूढ़ी औरत को वहाँ से ले जा रहे होते हैं। तभी Man-wol वहाँ पे आती है और उसे बोलती है कि अगर आप कुछ देर और रुके तो आप अपने परपोते से मिल सकती हैं। यमदूत उसे बोलता है कि तुम 120 साल की हो चुकी हो, तुम्हारा अब जाने का समय हो चुका है। लेकिन Man-wol की बातों में फंसकर वो औरत वहाँ से नहीं जाती। तो यमदूत उसे डांटते हुए बोलता है कि तुमने उसे क्यों रोका, वो 120 साल की हो चुकी है, अब उसके जाने का समय हो चुका है। तो Man-wol बोलती है कि मैंने उसे नहीं रोका, असल में उसके परपोते ने उसे रोका है। और तभी वहाँ से मागो बाहर निकलती है जो उस औरत को एक फूल देते हुए वहाँ से विदा कर देती है। और उसके बाद दोनों बैठ के यहाँ पर बातें करते हैं। Man-wol मागो से पूछती है, क्या तुमने ही मुझे आज उस लड़की से मिलवाया था? तो मागो उससे बोलती है कि तुम उसका कुछ नहीं बिगाड़ोगी, उसने कई जन्मों के बाद इंसानी रूप में जन्म लिया है। तो Man-wol उससे बोलती है कि मैं उसका कुछ ना बिगाड़ू तो ऐसा तो नहीं हो सकता, लेकिन शायद मुझे ये भी पता है कि अगर मैं उसका नहीं बिगाड़ूंगी तो शायद मैं इस दुनिया से आराम से जा पाऊंगी। और उसके बाद वो ये कहते हुए उठ जाती है कि मैं तुम्हारी बात को ध्यान रखूंगी और उसका कुछ नहीं बिगाड़ूंगी। और उसके बाद वहां से कार में बैठ के घर चली जाती है। तो यहाँ पे उसके जाने के बाद मागो बोलती है कि सबका वक्त जरूर आता है। यहाँ पर Chan-sung होटल आता है तो पूछता है कि Man-wol यहाँ पर आई नहीं क्या? तो दोनों बोलते हैं कि वो शायद शॉपिंग करने के लिए चली गई होगी। तो Chan-sung बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि उसका क्रेडिट कार्ड तो खत्म हो चुका है। और वैसे एक बात बताओ, क्या कभी ऐसा हुआ है कि Man-wol यहाँ पर कभी ना आई हो? तो मिस्टर किम बोलता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, वो इस होटल से दूर चली जाए या नामुमकिन है। तो Chan-sung उससे पूछता है क्या होटल से वो जुड़ी हुई है? तो सीओई बोलती है कि अगर Man-wol ने नहीं बताया होगा तो इसके पीछे कोई वजह होगी। तो Chan-sung बोलता है कि सारे वेटर को बात पता है लेकिन मुझे पता नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे सीओई बताती है कि Man-wol ने कई बार भागने की कोशिश की है लेकिन उस होटल से नहीं भाग पाई। तो यहाँ पे मिस्टर किम बोलते हैं वो इस पेड़ की तरह है जिसकी पत्तियां कहीं भी चली जाए लेकिन उसकी जड़ें वहीं रहती हैं। यहाँ पर मीरा को भी वो पर्स मिल जाता है लेकिन उसमें उसकी फोटो नहीं मिलती जो उसकी खास खास फोटो थी।
यहाँ पर फ़ोटो Man-wol के हाथ में थी, जो शायद उसके बचपन की थी। तभी दरवाजे पर नॉक होता है तो उसे लगता है कि शायद Chan-sung है। जब वो खोलने के लिए जाती है तो वहाँ पर सीओई होती है। वो बोलती है कि Chan-sung बहुत ज़्यादा परेशान लग रहे थे। तो Man-wol पूछती है कि वो फिर है कहाँ पर? तो सीओई बताती है कि वो टेरेस पर गए हुए हैं। Man-wol टेरेस पे जाती है और उससे पूछती है, क्या तुम्हारी फ्रेंड अब ठीक है? तो Chan-sung बोलता है हाँ वो अब काफ़ी ठीक है। तो थोड़ी देर बाद Man-wol दोबारा बोलती है, क्या तुम्हारे मन में कोई सवाल नहीं है क्या? मुझे तो लगा तुम्हारे मन में काफ़ी सवाल होंगे मुझसे पूछने के लिए। तो Chan-sung बोलता है, क्या मेरे पूछने से तुम रुक जाओगी? हज़ारों सालों से तुम यहाँ पर हो, ना जाने कितने सालों तक और रहोगी। इसमें मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? और वैसे एक बात बताओ, तुम मुझे छोड़ के चली कहाँ गई थी? तुम्हारा क्रेडिट कार्ड खत्म हो गया, तुम्हें कहीं पे इंजॉय करने नहीं जाना चाहिए। तो Man-wol बोलती है कि मुझे मज़े करने के लिए तुम्हें या तुम्हारे क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत नहीं है। और वैसे एक बात बताओ तो मैं तो एक डांस पार्टी में गई थी, यहाँ पे बहुत सारे भूत ना डांस कर रहे थे। तो Chan-sung बोलता है, फिर तुमने मुझे वहाँ पे बुलाया क्यों नहीं? तो Man-wol बोलती है कि अगर तुम वहाँ पे होते तो शायद वहाँ का नज़ारा बहुत अच्छा होता। तो Chan-sung बोलता है कि शायद आज का नज़ारा भी काफ़ी अच्छा है। और साथ में बोलता है कि अगर चाहे कुछ भी हो, चाहे तुम्हारे पास कितनी भी मुश्किलों का सामना करे, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूँगा। पर यहाँ पर हम एक नई स्टोरी देखते हैं जहाँ पर एक घर के अंदर एक कैसेट चल रही होती है और तभी वहाँ पर उसका मालिक आता है और उसको बंद कर देता है। लेकिन जब वो दोबारा बजने लगता है तो वो सीढ़ी को ही तोड़ देता है और जब वो नोटिस करता है कि दोबारा गाना बज रहा है तो जैसे वो पीछे मुड़ता है तो वहाँ पर सीढ़ी दोबारा आ जाती है और दोबारा गाना बजने लग जाता है। और तभी वहाँ पर एक अजीब सी लड़की आती है और बोलती है कि बाहर बारिश हो रही है, मुझे बारिश बहुत ज़्यादा पसंद है। और साथ में बोलती है कि मेरे साथ यही रुक जाइए जब तक गाना खत्म ना हो जाता है। और तभी उस आदमी की वाइफ वहाँ पर आती है, उससे बोलती है कि क्या हुआ, और तभी वो आदमी नीचे गिर के बेहोश हो जाता है। और यहाँ पे अगले दिन जब Chan-sung घर पहुँचता है तो देखते हैं कि वहाँ पर किसी का बैग रखा हुआ था। जब Chan-sung पूछता है तो सेंची उसे बताता है कि मीरा घर पे आई हुई है। तो मीरा आके बोलती है कि तुमने तो बोला था मुझे यहाँ पे रहने के लिए, असल बात तो यह है कि मुझे अकेले में डर लग रहा था। तुम्हें पता है कल मेरा पर्स ऐसी जगह पर मिला जहाँ पर मैं कभी गई ही नहीं थी, ना जाने कौन सा भूत मेरे पीछे पड़ा हुआ है। तो Chan-sung बोलता है उसे कि भूत वूत छोड़ो, कोई होगा चोर जिसने तुम्हारा पर्स चुराया होगा और वहाँ पे जाके फेंक दिया होगा। और उसके बाद सेंसेस पूछता है क्या फिर तुम्हारा उसमें पर्स और पैसे चोरी हो गए? तो मीरा बोलती है कि मैं तो उसमें वो रखती नहीं हूँ और वैसे मुझे कुछ पैसों की जरूरत है तो क्या तुम दे सकते हो? तो तभी Chan-sung वहाँ से उठता है और वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर होटल पर सीन शिफ्ट होता है और वहाँ पर हम देखते हैं कि Man-wol ने एक अम्यूजमेंट पार्क खोल रखा है। जब जो उससे पूछता है कि ये क्यों खोला है और किसके लिए खोला है तो Man-wol बोलती है कि मैं उसे जल्द यहाँ पर लाने वाली हूँ। और तभी जो पूछता है कि वैसे तुमने मिस्टर किम और सीओई को कहाँ पर भेजा हुआ है? तो यहाँ पे Man-wol उन्हें बताती है कि मैंने उसे नई प्रॉपर्टी देखने के लिए बोला है। और उसके बाद यहाँ पे सीओई और मिस्टर किम आते हैं और जमीन का पता लगाते हैं। सीओई गूगल में देख के चेक करती है कि अगर ये एड्रेस कहाँ पर पड़ता है। तो मिस्टर किम बोलते हैं वैसे तुमने कितनी अच्छी तरह से गूगल को सीख लिया है ना, मैं नहीं सीख सकता क्योंकि मैं बहुत पुराने जमाने का हूँ। तो सीओई बोलती है कि मैं भी उसी जमाने की हूँ, तुम्हें हर वक्त बहाना देना छोड़ना पड़ेगा। यहाँ पर किम यूना जो एक कैफे में आए हुए थे। किम यूना यहाँ पे बताती है कि मुझे Man-wol ने बोला है कि मीरा पर नजर रखना। यहाँ पर मीरा जो कि एक डॉक्टर थी जो कि किसी फ्रेंड से बात कर रही थी और उसके बाद मीरा अपनी फ्रेंड के साथ उसके घर चली जाती है और किम यूना और जोंग भी उनके पीछे पीछे उसी के घर पहुंच जाते हैं क्योंकि मीरा की जो दोस्त थी वहीं पर रहती थी। यहाँ पे जोंग नोटिस करता है कि जो खिड़की पर खड़ा है वो कोई इंसान तो नहीं है। यहाँ पर सेंचेस और Chan-sung मीरा के बारे में बात कर रहे होते हैं। सेंचेस बोलता है कि उसने मेरा उधार ले रखा और अभी तक मेरा उधार दिया नहीं है। और इसके बाद सेंचेस पूछने लगता है क्या तुम होटल में अभी भी काम करना चाहते हो जिसे कोई जानता नहीं है पहचानता नहीं है। तो Chan-sung उसे बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं है, उस होटल में एक बीच है, एक टॉप फ्लोर भी है और किसी फाइव स्टार होटल से कम नहीं है होटल। उसके बाद सेंचेस बोलता है कि मुझे लगा शायद तुम वहाँ पर Man-wol की वजह से हो। और तभी Chan-sung को वहाँ पर खांसी आ जाती है तो सेंचेस बोलता है कि तुम पकड़े गए, तुम वैसे ही लग रहे हो जैसे मैं लगता हूँ, जैसे दिखने में मैं एक दुकानदार हूँ लेकिन मैं एक करोड़पति हूँ। और तभी यहाँ पे मीरा का कॉल आता है और मीरा बोलती है कि तुम्हारे होटल में रूम खाली है, मेरी फ्रेंड को एक दिक्कत है और उसे सारी दिक्कत।
परेशानी बताती है। यहाँ पर किम और जूंग का फ़ोटो खींच रहे थे, तभी Chan-sung वहाँ पर आ जाता है। Chan-sung उसे पूछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो? तो जूंग बताता है कि असल में हम तुम्हारी गर्लफ्रेंड मीरा का पीछा कर रहे थे। और तभी वहाँ पे Man-wol आ जाती है और उससे पूछती है तो तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे? क्या तुम उसके घर की रखवाली कर रहे हो? तो Chan-sung उसे बोलता है कि नहीं, ये उसका घर नहीं है, तो उसके दोस्त का घर है। असल में तो मेरे घर में रहती है ना, मतलब सेंसेस के घर में। तो Man-wol बोलती है कि इसका मतलब ये है कि तुम साथ में रह रहे हो। तो Chan-sung उससे पूछता है कि तुम उसका पीछा क्यों कर रही हो और वैसे भी तुम्हें कोई और काम नहीं है क्या? तो Man-wol बोलती है कि तुम्हें क्या लगता है मेरे पास सिर्फ़ यही काम है, मेरे पास बहुत काम है, मैं यहाँ से जा रही हूँ। तो Chan-sung बोलता है कि रुको रुको, यहाँ पर एक भूत है जो हमें निकालना है। तो Man-wol बोलती है कि मुझे नहीं मतलब यहाँ पर भूत है या नहीं है, और अगर मुझे पता होता ना कि मीरा तुम्हारे साथ रह रही है तो मैं उसी घर में ना एक सौ सात भूत डाल देती। उसके बाद वो किसी तरह Man-wol को मना लेता है और उनके सामने ले आता है। उसके बाद उस फैमिली से मिलते हैं, उनकी परेशानी समझते हैं और उस कमरे में जाते हैं। जाने से पहले Man-wol उससे बोलती है कि तुम्हें डर नहीं लगता? तो Chan-sung बोलता है कि जब तक तुम मेरे साथ हो तो मुझे किसी चीज का डर नहीं लगेगा। और जैसे ही Chan-sung उसके अंदर जाता है तो वो लड़की तुरंत खड़ी होती है और Chan-sung से लिपट जाती है और चिपकने से पहले वो मीम मीम बोल रही होती है और Man-wol को ये देख के बड़ा गुस्सा आता है। तो Chan-sung उससे पूछता है कि वैसे ये मीम कौन है? यहाँ पर तभी वो लड़की और Chan-sung बात कर रहे होते हैं तो Man-wol यहाँ पर पूरा घर छानती है। Chan-sung उससे बोलता है कि किसी तरह हमें इसे होटल ले जाना चाहिए, शायद वहाँ पे ठीक हो जाए। तो Man-wol बोलती है कि इसे होटल नहीं ले जाया जा सकता क्योंकि ये एक भूत है ही नहीं। और यहाँ पर जैसे ही Man-wol उस म्यूजिक को बंद करती है तभी वो लड़की भी वहाँ से गायब हो जाती है। और यहाँ पे Man-wol समझाती है कि एक इंसान ने एक कविता लिखी जिसमें एक लड़की को मीम से प्यार करवाया और डॉक्टर से उस अफेयर करवाया और उस कहानी में इतना खो गया कि उस लड़की को जिंदा कर दिया। और तभी वहाँ पर एक बुढ़ी आती है और बोलती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, यहाँ पर जो भी सामान रखा है वो मेरा है। और Chan-sung उसे वो डायरी पकड़ाते हुए बोलता है कि आप इस लड़की को जानती हो? और यहाँ पे वो लेडी उन्हें आराम से बैठते हुए बताती है कि असल में ये कविता मैंने ही लिखी है। जब मेरी शादी हो गई थी तो मुझसे पूछा भी नहीं गया था, इसलिए मैं महसूस करना चाहती थी कि क्या होता है जब इंसान दूसरे इंसान से प्यार करता है। और थोड़ी देर बाद इस बात को समझते हुए वो डायरी को जला देती है, जिसके बाद वो लड़की हमेशा के लिए गायब हो जाती है। और उसके बाद वो हस्बैंड और वाइफ उन दोनों के लिए खाना ही बनाते हैं। यहाँ पर उसकी वाइफ बोलती है कि आपका शुक्रिया हमें होटल में बुलाने के लिए, Man-wol ने यहाँ पर बोला था। तो Chan-sung बोलता है कि आपको होटल में बुलाया गया है, इसका मतलब लगता है मीरा को भी बुलाया गया होगा। यहाँ पर जैसे ही मीरा होटल में पहुंचती है तो उसे होटल काफी सुंदर लगता है, लगता है इसका मतलब मीरा होटल को देख पा रही थी। और उसका बड़े ही अच्छे से स्वागत किया जाता है, पहले तो गेट पर और फिर यहाँ पे सीओई उसका स्वागत करती है। और उसके बाद सीओई उसे बोलती है कि मैं आपको थीम पार्क में ले जाती हूँ जो हमारा फेमस पार्क है। यहाँ पर जैसे ही मीरा उसके अंदर एंटर होती है उसे पार्क बहुत अच्छा लगता है और वहाँ पर Man-wol भी खड़ी होती है। मीरा उसे बोलती है कि मुझे बुलाने के लिए शुक्रिया, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं आपका कैसे शुक्रिया करूँ, लेकिन ये पार्क खाली क्यों है? तो Man-wol उसे बोलती है कि ये खाली नहीं है, असल में तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा, जैसा कि तुम्हें उस घर में जाने के बाद म्यूजिक सुनाई नहीं दे रहा था, और उसकी वजह है ये तुम्हारे हाथ में बना नेकलेस। तो मीरा बोलती है कि अगर मैं इसे हटा दूं तो क्या मुझे सब दिखाई देने लग जाएगा? और उसके बाद मीरा उसे नेकलेस दे देती है और Man-wol उसे नष्ट कर देती है। उसके बाद मीरा को जैसे ही सबको दिखाई देने लगता है तो Man-wol उससे बोलती है तो तुम्हें कैसा लगा ये सब कुछ? और तभी यहाँ पर Man-wol उसका अतीत उसके सामने रख देती है, जहाँ पर वो पार्क में खड़ी हुई थी बहुत साल पहले और उसके माँ बाप उसे पार्क में अकेले छोड़ के चले गए थे क्योंकि वो उन पर बोझ बनी हुई थी। और Man-wol ये सारी बातें उस छोटी बच्ची को बताती है जो कि असल में मीरा का छोटा रूप थी। और उसके बाद वो बच्ची मीरा को अपने पास बुलाती है। मीरा जैसी उसके पास जाने वाली होती है, Chan-sung भागते हुए आता है और उस लड़की को गले लगा लेता है, जिससे Chan-sung को सदमा लगता है और वो वहीं पर गिर जाता है और वहां पर मीरा भी बेहोश हो जाती है।
और जैसे ही मीरा को होश आता है तो वो कार में बैठी हुई होती है। यहाँ पे किम यूना बोलती है कि आपने ज्यादा पी ली थी, इसीलिए आप यहाँ पर बेहोश हो गई हो। यहाँ पर Chan-sung Man-wol के पास बैठा हुआ होता है और सपने में वही सपना देखता है जो कि Man-wol का अतीत था। जहाँ पर डोहंग बोलता है कि तुम्हारी याद मुझे हमेशा आएगी, इसलिए मैं ये बोतल ले जाता हूँ। और सुबह होने के बाद Man-wol देखती है कि वो बोतल पेड़ पे टंगी हुई, इसलिए उसे महसूस होने लगता है कि शायद डोहंग उसी किनारे होगा। यहाँ पर उसका भाई मना करता है कि हमें अभी नहीं जाना है, हमें यहाँ से जाना पड़ेगा क्योंकि खतरा बढ़ चुका है। लेकिन Man-wol उससे बोलती है कि तुम यहीं पर रुको, शायद वो मेरा इंतजार कर रहा होगा तालाब के किनारे। और जैसे ही Man-wol वहाँ पे उसे मिलने के लिए जाती है तो वहाँ पर कोई नहीं होता। और जैसे उसे पीछे से कुछ आवाज महसूस होती है कि कोई है तो उसे लगता है शायद दोहंग है, लेकिन जैसे पीछे मुड़ती है तलवारों से खड़ी बहुत सारी सेना उसके पास आती है। और तभी वहाँ पे राजकुमारी आती है और उसे बोलती है कि तुम्हारी वजह से तुम्हारी पूरी की पूरी टोली मारी जाएगी। और यहाँ पर हेसंग को भी डोहंग पकड़ लेता है। और यहाँ पे जैसे ही Man-wol जेल में बंद होती है, डोहंग उससे मिलने के लिए जाता है और उसे बोलता है मुझे तुम्हारी याद आएगी, तुम्हारे हर एक पल मेरे दिमाग में होगा। तो Man-wol उससे बोलती है कि मैं तुम्हें मार दूंगी। तो दोहंग बोलता है कि मुझे मारने के लिए तुम्हें जिंदा रहना होगा। और उसके बाद Man-wol के सारे साथियों को फांसी दे दी जाती है, यहाँ तक कि Man-wol के भाई को भी फांसी दे दी जाती है। ये देखते हुए राजकुमारी बड़ी खुश होती है। और इसके बाद राजकुमारी Man-wol को बोलती है कि तुमने अपने सारे साथियों को पकड़वाया है, इसलिए मैं तुम्हें माफ कर देती हूँ। और अगले ही सीन में वो राजकुमारी को मार देती है। उसने सभी को मार दिया था, पूरी सेना खत्म कर दी थी रात के अंधेरे में। और उसके बाद सुहाग रात के दिन जब दोहंग उससे मिलने के लिए आता है तो उसका इंतजार राजकुमारी नहीं Man-wol कर रही होती है। और यहाँ पे तभी Chan-sung की नींद खुल जाती है। और यहाँ पे सेंसेस आता है और बोलता है कि Man-wol तुम्हें यहाँ पे लाती है, असल में तुम तीन दिनों से यहाँ पे सोए हुए हो। उसके कमरे में तस्वीर रखी होती है तो Chan-sung उससे पूछता है तस्वीर यहाँ कहाँ से आई? तो सेंसेस बोलता है कि Man-wol ने यहाँ पे रखी है, शायद Man-wol कहीं जा रही है। और जैसे ही Chan-sung होटल पहुंचता है तो वहाँ पर ना तो Hotel Del Luna का लोगो लगा होता है, ना ही वहाँ पर कोई होटल होता है। और यहाँ पर एपिसोड खत्म हो जाता है, कमरे के अंदर कोई नहीं होता है। इस एपिसोड में हमने देखा है कि Man-wol के प्यार ने कैसे उसे धोखा दिया और कैसे उसका प्यार उसे छीन लिया, लेकिन ऐसा उसने क्यों किया, ये किस लिए किया, ये देखेंगे हम अगले किसी एपिसोड में। तब तक के लिए thank you so much and तक देखने के लिए। फिर मिलूंगा एक नए एपिसोड के साथ, कोशिश तो जल्द करूंगा।